हेलो एवरीवन, मेरा नाम भूपेंद्र सिंह बिष्ट, एक बार फिर से आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel the scholars house में। सो स्टूडेंट्स, सभी तैयार हो जाइए आज की क्लास के लिए। आज आप लोगों के लिए एक सबसे खास क्लास लेकर आ रखा हूं। तो सबसे पहले तो आप सभी इस क्लास को शेयर कर दीजिए अपने अपने फ्रेंड्स को, हर एक फ्रेंड को, आपके हर एक फ्रेंड को बेनिफिट होना चाहिए इस क्लास से, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे हॉट्स क्वेश्चंस, ठीक है। हॉट्स, यस, गर्मा गर्म क्वेश्चंस आज हम करने वाले हैं। HOTS means high order thinking skills वाले क्वेश्चंस, ठीक है। कैसे? हाई ऑर्डर थिंकिंग वाले क्वेश्चंस कुछ करने वाले हैं, ठीक है। High order thinking skills based questions करने वाले हैं, जिसे हम हॉट्स कह रहे हैं, गर्मा गर्म क्वेश्चंस। तो भाई क्या आप सभी तैयार हैं इस क्लास के लिए? देखिए स्टूडेंट, इसमें मैं आपको चार या पांच क्वेश्चंस करवाऊंगा, ठीक है। बहुत अच्छे क्वेश्चन, नाम ही इसका थिंकिंग है, हाई ऑर्डर, तो थोड़ा सा सोचना पड़ेगा ना। चलिए देखते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। और ये जो आपकी क्लास है कहाँ मिलेगी आपको बता देता हूँ, अभी भी मिक्स्ड क्वेश्चन की सीरीज में मिल जाएगी। और इससे हम लेक्चर नंबर टेंथ आज मान ले रहे हैं, ठीक है। हमारा लेक्चर नंबर टेंथ हो जाएगा, किसका? मिक्स्ड क्वेश्चन की सीरीज का। वहीं आपको एक क्लास मिलेगी, प्लेलिस्ट जाकर चेक कर लेना, ठीक है। चलिए स्टूडेंट, सो whatsapp group सभी ज्वाइन कर लेना, आपको पता है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स दे रखी है। और अगर आपको कुछ डाउट है स्टूडेंट्स, तो ये है व्हाट्सअप नंबर, इसमें भी आप सब लोग टेक्स्ट करके कुछ भी डाउट हो पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए सो बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। हॉट्स क्वेश्चंस करने वाले हैं भाई, जल्दी से आ जाइए, गर्मा गर्म क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स वाले क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, आइए। सो यस, देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपको एरिया रिलेटेड टू सर्कल से यहां पर करवा रहा हूं। On a circular table cover of radius 32 centimetre a design is formed leaving an equilateral triangle ABC. Yes, मैं ये नहीं कह रहा हूं आपने क्वेश्चन नहीं देखा होगा, देखा होगा, देखा होगा, क्या आपने सॉल्व किया? देख लीजिए भाई, अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। इस तरीके का क्या है, एक टेबल का कवर दे रखा है, ठीक है, जो कि सर्कुलर, सर्कुलर शेप का है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर डिजाइन बनी है, देखिए मैं कैसे डिजाइन बनाता हूँ भाई। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये भी ध्यान से देखना, एबीसी एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। यहाँ पर कुछ डिजाइन ऐसे बनी हुई है, देखिए, ठीक है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है आपने देखा होगा ये क्वेश्चन, लेकिन आपने इसको ना इग्नोर कर दिया होगा। तुमने कहा होगा छोड़ो, कहाँ आता है ऐसा क्वेश्चन, नहीं आएगा ऐसा क्वेश्चन यार। High order thinking skills question है बेटा, ऐसे नहीं छोड़ना इनको, करना ही है हमें, ठीक। यहाँ पर ये डिजाइन देखिए कुछ ऐसी बनी हुई है, कहीं कुछ, कहीं कैसी होगी, कहीं कैसी होगी।
तो ऐसे करके डिजाइन होगी। और डिजाइन वाला एरिया मैं आपको बताऊं, बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं यार कौन सा एरिया है जो डिजाइन हो रहा है, डिजाइन वाला एरिया कौन सा है, सबसे पहले तो यही कंफ्यूजिंग है। हाँ, डिजाइन वाला एरिया कौन सा भाई, ये जो बाहर दिख रहा है डिजाइन ही तो है, ये डिजाइन है। सो अगर आपको एरिया ऑफ डिजाइन निकालना है, ठीक है, देखिए सुनिए, अगर आप मतलब एरिया ऑफ ये डिजाइन का एरिया कितना ही निकालना, तो कैसे आप फाइंड करेंगे? मैंने आपको एरिया रिलेटेड टू सर्कल पढ़ा रखी है, जाकर देखिए, आपको उसका कॉन्सेप्ट तो बहुत सिंपल ही होता है, वैसे इतना बड़ा लॉजिक नहीं होता इसके पीछे। साफ सी बात है, अगर मुझे डिजाइन का एरिया निकालना है, इस डिजाइन का एरिया निकालना है, ठीक है, ये तो ऑब्वियसली डिजाइन कहाँ बनी हुई है, एक सर्कल के अंदर बनी हुई है। सबसे पहले चीज तो ये हमें देखना पड़ता है कि डिजाइन, वो डिजाइन आखिर वो शेड, वो डिजाइन है कहाँ पर, एक सर्कल के अंदर है, ठीक हो गया। अगर मुझे ये चाहिए भाई, ये चाहिए, तो मैं इस पूरे सर्कल में से, ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल में से मैं इस ट्रायंगल को बाहर निकाल दूंगा, मतलब एरिया ऑफ ट्रायंगल में बाहर कर दूंगा, सिंपल सी बात है भाई। तो अगर आपको एरिया ऑफ डिजाइन निकालना है स्टूडेंट, सो आप क्या करेंगे, एरिया ऑफ डिजाइन आपको निकालना है, सो आप क्या करेंगे भाई, एरिया ऑफ सर्कल में से माइनस कर देंगे किसको, एरिया ऑफ सर्कल में से माइनस कर देंगे एरिया ऑफ ट्रायंगल। अब ये ट्रायंगल कौन सा है, देखिए स्टूडेंट, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, ये आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। देखिए स्टूडेंट्स, इक्विलेटरल ट्रायंगल अगर आपको उसका फॉर्मूला ही नहीं पता होगा सो नहीं कर पाएंगे। और भी तरीके हैं लेकिन इससे थोड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है। इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्मूला अगर आपको पता हो तो थोड़ा सा आसान हो जाएगा। एरिया ऑफ सर्कल तो पाई आर स्क्वायर है, सिंपल सी बात है। और यहाँ पर आपको शायद दिया भी है, दे रखा क्वेश्चन में कि इसकी रेडियस कितनी है, मैं ऐसे बना ले रहा हूँ, ठीक है। मान लिया मैंने मैंने इसको ज्वाइन कर लिया, ठीक है, इस तरह से फिगर बनाया, ओ बी एंड ओ सी मैंने ज्वाइन कर लिया यहाँ पर, ठीक हो गया, ठीक है। अब देखिए high order thinking skill question क्यों है ये वाला, क्यों है ये क्वेश्चन, क्योंकि इसमें देखिए दो चीजें हैं। एक तो उसमें ये है स्टूडेंट ध्यान सुनना, थोड़ा सा नाइन्थ क्लास की तरफ जाना पड़ेगा आप लोगों को, नाइन्थ क्लास की प्रॉपर्टीज का यूज करना पड़ेगा, साथ ही साथ उसके बाद आप लोगों को इस ए, ये ए को फाइंड करना पड़ेगा। जब तक ए ही नहीं निकलेगा, देखिए स्टूडेंट रेडियस तो दे रखी है, अगर ए ही नहीं निकलेगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो लड़ाई है भाई ए को फाइंड करने की, लड़ाई कर, लड़ाई है, हमें ए फाइंड करना है। अब ये ए कैसे फाइंड होगा, देखिए स्टूडेंट उसके लिए मैंने आपको कह दिया अभी भी। सबसे पहले चीज़ तो देखिए, आ, इसकी मैंने मान लेता हूं let let sides of an equilateral triangle, equilateral triangle, sides of an let side of an equilateral triangle be A ले लिया मैंने, ए ले लिया, ठीक है। अब ए है तो सब जगह से ए होगा क्योंकि साइड सेम होती है इक्विलेटरल ट्रायंगल की, all the sides are same, yes. So देखिए अब नाइन्थ क्लास की तरफ जाएंगे, नाइन्थ क्लास में आपने एक पढ़ा होगा कि सेंटर से जो डिस्टेंस होती है ना कॉर्ड की, वो परपेंडिकुलर होती है, ठीक है, और वो कॉर्ड को बाइसेक्ट भी करती है, ठीक है ना। Perpendicular distance from the centre of a circle to the chord Bisect the chord, ये आपने पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास के अंदर, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी से आप लोग क्या कर देंगे, यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। यूजिंग थ्योरम, यहाँ से लिख देता हूँ ऐसी, यूजिंग थ्योरम आप क्या कर लीजिए, ड्रॉ ओ, ठीक है। सो देखिए पूरा करेक्ट सेंटर में लाइए, जिससे आपको ये भी दिखे कि यस इस सही में इसको बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है, सही में इसको बाइसेक्ट कर रहा होगा, ठीक है। मैंने कह दिया पी पॉइंट पे इसने बाइसेक्ट कर दिया, ये आपका पी पॉइंट हो गया, ठीक है। यहाँ पर आपका ये पी पॉइंट पे बाइसेक्ट कर रखा है और 90 भी है साथ साथ, ठीक है। यूजिंग थ्योरम मैं इसको शॉर्ट में लिख रहा हूँ, इतना थ्योरम लिखूंगा तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। So draw OP perpendicular to BC, ये तो पता ही है आपको, ठीक है। थ्योरम से आपने ओपी को बीसी के परपेंडिकुलर कर दिया। साथ साथ ये भी ध्यान सुनना, ओपी, ठीक है, तो यहाँ लिखना ऑल्सो ओपी क्या कर रहा है, देखिए ध्यान सुनना, ओपी क्या कर रहा है, OP bisect BC, OP bisect BC. भाई अभी बात पूरी नहीं हुई है, ध्यान से देख लीजिए। अगर इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो therefore BP equal to PC, BP equal to PC. अब देखिए स्टूडेंट, जब पूरा बीसी आपके पास क्या है, ये क्यों कर रहे हैं हम, ये सब क्यों कर रहे हैं बताइए, क्यों कर रहे हैं? पांच मार्क्स में आ सकता है बेटा, तैयार हो जाइए, ठीक है। ये सब इसीलिए कर रहे हैं स्टूडेंट्स हम ए को फाइंड करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए रेडियस तो 32 है, ठीक हो गया। अब यहाँ पर अगर मैं क्या लगाऊं, पाइथागोरस थ्योरम लगाऊं, क्या कुछ होगा पाइथागोरस थ्योरम से? लेट्स सी देखते हैं स्टूडेंट, देखिए, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम से मुझे लगता कुछ होगा क्योंकि ये तो दिया ही नहीं है, ठीक है, होगा भी थोड़ा लेंथी हो सकता है। मैं एक तरीका और सिखाऊंगा अभी आपको। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, ये बीसी कितना है पूरा, स्टूडेंट देखिए बीसी हमारे पास कितना है पूरा, बीपी टू बीसी है ना, बीसी मेरे पास पूरा ए है, इतना सबको दिख रहा है, यस। बीसी मेरे पास स्टूडेंट्स पूरा ए है, तो बीपी क्या होगा, बीसी का आधा होगा, ठीक है। सो यहाँ पर मैं कहाँ लिखूं, जगह नहीं दिख रही, ठीक है। सो बीपी, ध्यान सुनना, ये जो बीपी होगा ये क्या होगा, बीसी का आधा हो जाएगा, ठीक है, बीसी का आधा हो जाएगा क्योंकि बीपी बीसी के बराबर है, तो ऑब्वियसली कितना हो गया स्टूडेंट, ध्यान सुनना, ये ए अपॉन टू हो गया। इसका याद रखना कि बीपी कितना आपके पास ए बाय टू है। अब एक चीज और स्टूडेंट्स, एक प्रॉपर्टी और होती थी क्या, यहां पर देखिए किसी कॉर्ड, सर्कल के एक कॉर्ड से ना सेंटर पे कुछ एंगल बनता था, बनता था इस कॉर्ड से, ध्यान सुनना, सॉरी इस आर्क से, मान ली ये आर्क है, इस आर्क से सेंटर पे एक एंगल बन रहा है, बन रहा, angle formed by an arc of a circle to its centre is equal to what, twice the angle formed by same arc of a circle.
हाँ, ऑफ क्या, remaining part of the circle, ठीक है। याद आया किसी को? थोड़ा तो याद आ रहा होगा ना, मुझे भी याद आ गया तो मैंने भी बोल दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, देखिए एक चीज और स्टूडेंट्स, कितना मजेदार क्वेश्चन है ये। अगर 60 डिग्री बनाएगा बनाए, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होती है कि all the angles are equal to 60 degree. अगर ये पूरे, देखिए स्टूडेंट्स, ये ट्रायंगल है इक्विलेटरल ट्रायंगल, इसके सारे एंगल कितने डिग्री के होंगे, 60 डिग्री के होंगे। सो मैंने अभी जो बताया आपको, एक और थ्योरम से, एक और थ्योरम आगे लो भाई, जीने नहीं देगी आपको थ्योरम्स, ठीक है। इसीलिए कहते हैं थोड़ा सा नाइन्थ क्लास को ढंग से पढ़िए। देखिए अपने जूनियर्स को आप लोग बता देना एक बार, जो अभी आप फेस कर रहे हैं उस हिसाब से बोल रहा हूँ। देखिए सर्कल, Triangles, क्वाड्रिलेटरल्स, पैरेललोग्राम, ये सारी चीजें पढ़ के आए ढंग से, ठीक है। अगर पढ़ी होती तो आज ये नौबत नहीं आती, ठीक है। आ, चलिए आप अच्छे हैं, होशियार बच्चे हैं, मुझे पता है, ऐसा कुछ नहीं है, आप सब पढ़ के आए हैं। So yes, using what, using क्या भाई, यूजिंग थ्योरम, एक थ्योरम का और यूज करते हुए, ठीक है, एक थ्योरम का और यूज करते हुए मैं अब एक और चीज कर रहा हूं यहां पर, यूजिंग थ्योरम। यहां पर देखिए स्टूडेंट्स, एंगल जो बी ओ सी होगा, this B O C is equal to twice of angle B A C, B O C is equal to twice of B A C. अच्छा, तो ये तो पूरा 120 हो गया, नहीं हो गया बताइए। ध्यान से स्टूडेंट्स, मैं क्या कह रहा हूं यहां पर देखिए, समझने की कोशिश करना, मैं क्या कह रहा हूं देखिए। यस, क्या हुआ सही मुझे बताइए। यहां पर ये कितना है भाई, बी ए सी तो 60 है, तो बी ओ सी कितना हो गया, बहुत सारी चीजें बेटा इसके अंदर, और लेकिन है आसान, 120 डिग्री। अब जो बी ओ सी है ये हो गया 120 डिग्री, 120 डिग्री। अब देखिए स्टूडेंट यार, यहाँ पर एक चीज और है, जब ये पूरा 120 हो गया, सो ध्यान सुनना, ये और ये ना, ये जो ट्रायंगल दिख रहे हैं ना आपको, ध्यान सुनना, ये दोनों कैसे हैं, कॉन्ग्रेंट Triangles हैं। कैसे हैं, कॉन्ग्रेंट Triangles हैं। समझ रहे हैं आप सब लोग मेरी बात को? ये दोनों कैसे ट्रायंगल है, कॉन्ग्रेंट Triangles हैं। अगर ये दोनों कॉन्ग्रेंट, देखिए कॉन्ग्रेंट कैसे होंगे ना, देखिए यहाँ पर ध्यान सुनना, हाँ मैं एक काम करता हूँ, इसको इसके बाद, ठीक है, आ, नीचे लिख रहा हूँ, ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पर कुछ कर रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए एस लिख रहा हूं, जैसे कि B O P is congruent to C O P. देखिए स्टूडेंट्स क्यू है, S triangle to triangle C O P. अब देखिए स्टूडेंट, मैं यहाँ पर ऐसे लिख दे रहा हूँ, लेकिन आपको लिखना है, ठीक है, क्योंकि 5 मार्क्स के अंदर आएगा तो करना पड़ेगा, क्योंकि बी ओ पी और देखिए सी ओ पी क्या है स्टूडेंट, ध्यान सुनना, B O P and C O P ये कॉन्ग्रेंट क्यों है। देखिए स्टूडेंट, ये दोनों रेडियस हैं, O B equal to O C, ठीक है, B P equal to B C using theorem या फिर गिवन है हमें, और ओ पी इज कॉमन, ठीक हो गया, समझ गया आप लोग। So side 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 congruency rule से ये दोनों कॉन्ग्रेंट हो गए, और कॉन्ग्रेंट जब ये हो जाते हैं तो सीपीसीटी से करस्पॉन्डिंग एंगल्स भी इक्वल हो जाते हैं। तो बाय सीपीसीटी, बाय सीपीसीटी से BOP is equal to COP, angle BOP is equal to angle COP, या आप इसको आरएचएस से, आरएचएस से भी प्रूव कर सकते थे, ठीक है, आरएचएस से भी, क्योंकि ये भी ये 1990, ठीक है, ये इसके इक्वल और ये कॉमन, ठीक है, आपकी इच्छा है, आप एसएसएस से कर लीजिए या आरएचएस से कर लीजिए, ठीक हो गया। चलिए, सो अब BOP is equal to COP, ठीक है, BOP is equal to COP, तो इसका मतलब क्या हो गया स्टूडेंट्स, ये पूरा 120, इसका मतलब ये जो एंगल है ये वाला पूरा बीओसी 120 है और ये दोनों आपस में इक्वल है, तो ऑब्वियसली देयरफॉर मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं कि एंगल बीओपी कितना हो जाएगा, बीओपी आपका हो जाएगा स्टूडेंट्स कितना 120 डिग्री बाय 2, इसका मतलब एंगल बीओपी भी कितना हो जाएगा आपका 60 डिग्री जाएगा स्टूडेंट। देखिए सोचिए भाई, मैंने कहा ना इसमें थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, दिमाग तो लगाना पड़ेगा, करने के इसके तरीके और भी हैं, मुझे पता है आप में से बहुत से स्टूडेंट्स को शायद ये क्वेश्चन का करने का तरीका इसका क्या है वो आपको आता होगा, और भी मेथड्स आते होंगे, लेकिन ये थोड़ा सा आसान है, अच्छा लग रहा है, ठीक है, जिसमें हमें इंटरेस्ट आ रहा है, जिस मेथड में हम उसी को करेंगे ना, इसमें हमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं क्रिएट हो रहा है, हमारे माइंड में कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट नहीं हो रहा है। जहां कंफ्यूजन क्रिएट ही नहीं हो रहा है तो कितना सही है ना उनको उस क्वेश्चन को उस तरीके से करने में कितना मजा है बताइए। So yes, B O P is equal to 60 degree हो गया ना, लीजिए। So B O P, yes, so अब देखिए स्टूडेंट ध्यान सुनना, इन ट्राइंगल लीजिए भाई, इन ट्राइंगल बी ओ पी, मजा आया ना स्टूडेंट्स, भाई शेयर कर दीजिए, ऐसे क्वेश्चंस किए हैं किसी ने। अब देखिए स्टूडेंट यहाँ पर क्या है ना, इन ट्राइंगल ए ओ पी में अगर मैं साइन 60 लगा दूं, if I use sine 60, भाई सर्कल भी आ गया, Triangles भी आ गया, ट्रिग्नोमेट्री भी आ गया, तीन के तीन से आ गए, even area related to circle भी आ गया है। चार चैप्टर का, चार चैप्टरों का एक क्वेश्चन, चार चैप्टरों का एक क्वेश्चन है, देख लीजिए भाई, है इसमें दम तो करिए, करके दिखाइए, आइए। Yes, sine 60 is equal to, we know कि साइन 60 रूट थ्री बाई टू तो होता है, ठीक है, हम जानते हैं। अब बी ओ पी परपेंडिकुलर सामने वाला क्या, परपेंडिकुलर हाइपो, तो BP upon OB, BP upon OB. मुझे लग रहा है high order thinking school, skill, school नहीं स्किल्स जो हमारा क्वेश्चन है ऐसे वाले, ये एक क्वेश्चन लग रहा है एक ही क्लास में होगा, एक क्लास में एक ही क्वेश्चन होगा लग रहा है, बहुत मुझे लग रहा है बहुत लेंथी आ जा रहे हैं। तो साइन 60 रूट थ्री बाई टू, ठीक है, क्योंकि मैं जल्दीबाजी में कुछ नहीं कराना चाहता, ठीक है, आपको डिटेल में समझाना चाहता हूँ। सो बीपी क्योंकि परपेंडिकुलर, देखिए सामने वाला परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेन्यूज, सामने वाला एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर, और ये तो कॉमन होता है, हाइपोटेन्यूज हो गया, ठीक है। So BP upon OB, what BP upon OB. So BP is how much भाई, बीपी अभी लिखा है ए अपॉन टू, लीजिए भाई ए अपॉन टू, ओबी कितना है 32 है, तो ये यहां चले गया, नीचे था ना थर्टी टू, देखिए स्टूडेंट्स यहाँ आएगा थर्टी टू, तो ये ऊपर चले आएगा यहाँ पर इसके पास, तो इंटू थर्टी टू, इससे कट गया और ए आ गया थर्टी टू। अब लीजिए लंबी सी सांस, ठीक है, क्योंकि ए आ चुका है, इसी की चिंता हो रही थी बहुत हम लोगों को, और ये फाइंड हमने कर लिया है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए तो यस सब क्लियर दिख रहा है, ए की वैल्यू thirty two under root three आ गई है। सो अब क्या करा जाए, अब तो यहाँ रख दो भाई, अब क्या, अब आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन, कुछ और कह रहा है क्या, क्या आप यहाँ स्टैटिस्टिक्स लगाएंगे? नहीं यार, ऐसा तो मत करिए, ठीक है। सो एरिया ऑफ, यहाँ से अब कहाँ से लिखें इसको, तो फंस गए। चलिए सो एरिया ऑफ डिजाइन फिर से लिख देते हैं भाई, क्या जा रहा है, लो area of design is equal to how much, pi r square था, तो देखिए student pi twenty two by seven into radius thirty two into thirty two, ठीक हो गया, माइनस का this is root three by four, ठीक है, a is how much thirty two under root three का होल स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट। चलिए तो देखेंगे क्या होता है, कैसे होगा भाई इसको। देखिए मैं आपको बता देता हूँ इसमें आंसर क्या आएगा इसका, ठीक है, टू टू फाइव टू एट, ठीक है, टू टू फाइव टू एट, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करना ना, बस हम अब ये मल्टीप्लाई करके टू टू फाइव टू एट आ रहा है अपॉन सेवन, और देखिए यहाँ पर क्या होगा ना, रूट थ्री ऐसी रहेगा, अपॉन फोर ऐसी रहेगा, थर्टी टू दो बार मल्टीप्लाई होगा और साथ में उसमें रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। सो फोर एट जा thirty two, eight three twenty four, ठीक है, एंड ट्वेंटी फोर और थर्टी टू, ट्वेंटी फोर और थर्टी टू, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, थ्री फोर डलेगा two one, three two six one seven, so कितना आएगा seven six eight, yes, so seven six eight under root three कितना आ जाएगा ये, so two two five two eight by seven minus seven hundred sixty eight under root three. देखिए स्टूडेंट्स ये है हमारा क्वेश्चन, सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये हमारा एरिया आ गया। भाई इस क्वेश्चन में तो बहुत टाइम ले लिया, तो कुछ ना कुछ देखिए स्टूडेंट आपने सीखा है ना, आपने सीखा है ना आज कुछ, आज कुछ सीख लिया आपने। देखिए ऐसे क्वेश्चन को कैसे करते हैं। So high order thinking skill based question ये है, अच्छे लग रहे हैं तो बताइए, मैं कंटिन्यू करूंगा इसको, ठीक है, लेकिन करने भी हैं आपको, ठीक है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारे पास, देखिए सो ये हो गया हमारा इसका answer seven two two five two eight upon seven minus seven sixty eight root three. अगर नहीं आया समझ में भाई अभी स्क्रीनशॉट लीजिए और इस नंबर पर भेज दीजिए, समझा दूंगा आपको। सो यस स्टूडेंट देखिए आपका दूसरा जो क्वेश्चन है ये क्वालिटी क्वेश्चन से एक क्वेश्चन है, ये भी हॉट्स में आता है लेकिन थोड़ा सा सिंपल है, नहीं लेकिन सोचना पड़ेगा, मैं नहीं कहूँगा सिंपल है। देखिए क्या लिखा गया है, some students planned a picnic, the budget for food was rupees four eighty. देखिए स्टूडेंट्स कुछ स्टूडेंट्स पिकनिक के लिए उनने प्लानिंग करी और उनका जो बजट है टोटल वो फोर हंड्रेड एट्टी है।
सुन ध्यान सुना, हर एक का बजट बराबर होगा। ये क्वेश्चन में नहीं दे रखा है, लेकिन आपको एक कंसीडर करना पड़ेगा कि हर एक स्टूडेंट का जो बजट है वो बराबर ही होगा। ठीक है, सुन यहाँ पर क्या लिखा है, but eight of these failed to go, आठ लोग नहीं आए, मान लीजिए कोई बीमार होगा, किसी को वहीं जाना होगा, तो इस तरीके से। एंड दस, उसके बाद क्या हुआ, कॉस्ट ऑफ फूड, जब आठ लोग नहीं आ पाए तो जो हर एक स्टूडेंट की जो फूड की जो कॉस्ट थी, जो बजट था, वो कितना बढ़ गया, दस बढ़ गया। So how many students attend the picnic, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए स्टूडेंट्स कैसे करेंगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड। सो पहले लिख लेते हैं let the number of students कितने हमारे पास, मान लीजिए एक्स है, ठीक है ना। सो, अगर मैं बात करूं फूड बजट, फूड फॉर, ठीक है, क्या लिखेंगे बजट, हाँ अच्छा ऐसा लिखिए, हाँ बजट फॉर, देखिए स्टूडेंट्स मेरे पास टोटल स्टूडेंट्स एक्स हैं, तो मैं कहता हूं कि बजट फॉर एक्स स्टूडेंट्स के लिए बजट कितना है, रुपीस चार सौ अस्सी है। सो मैं कहूं बजट फॉर वन स्टूडेंट्स, भाई एक स्टूडेंट के लिए बजट कितना होगा फिर, रुपीस फोर एट्टी अपॉन एक्स होगा, ठीक है, हर एक स्टूडेंट के लिए होगा, ऐसा नहीं है ना दूसरे के लिए अलग होगा फिर तीसरे वाले के लिए अलग होगा, ठीक, ऐसा नहीं है, ठीक है। सो कंसीडर कर लेना आप लोग, ये दिया नहीं है बट हम मान लेंगे इस चीज़ को, ठीक। तो यहाँ पर आप लोग करना पड़ेगा, यस ठीक है। तो एक्स स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, जो बजट था फूड के लिए, budget for rupees for X student is equal इतना और दिस दिस। अब देखिए स्टूडेंट्स क्या हुआ, यहाँ पर ध्यान सुनना, इफ एट, क्या लिखा है, एट वर एब्सेंट या कुछ, एट ऑफ दिस, हाँ eight students failed to go, नहीं जा पाए, सो देयरफॉर कितने स्टूडेंट्स हैं अब, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हो गए अब भाई, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हो गए, एक्स माइनस एट। अब देखिए स्टूडेंट, सो क्या लिखेंगे भाई, तो यहां पर क्या होगा देखिए स्टूडेंट, तो आप क्या लिखेंगे, बजट फॉर, अब एक्स माइनस एट स्टूडेंट का बजट क्या होगा, वही होगा भाई, और इसमें ये भी नहीं लिखा है कि अब भी बजट वही रहेगा, रिमेन सेम होना चाहिए था क्वेश्चन में, कोई बात नहीं, सो रिमेन सेम अभी भी उतना ही होगा, ठीक है, एक्स माइनस एट स्टूडेंट्स के लिए अभी बजट वही है, ठीक है। तो एक स्टूडेंट्स के लिए ध्यान सुनना, एक्स माइनस एट स्टूडेंट्स के लिए बजट इतना है, तो बजट फॉर वन स्टूडेंट्स के लिए कितना होगा, देखिए सब यूनिटरी मेथड से rupees four hundred and eighty upon X minus eight. But एक चीज यहां पर ध्यान सुनना स्टूडेंट, क्वेश्चन में एक चीज कह रही कि जो अब जो हर एक, देखिए आठ स्टूडेंट जब कम हो गए तब हर एक स्टूडेंट का जो भी बजट था वो पहले वाले हर एक स्टूडेंट के बजट से कितना बढ़ गया, मतलब दस बढ़ गया, ठीक है, इंक्रीज्ड बाय टेन। तो समझने की कोशिश करिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान से देखना है यहाँ पर क्या, यस, सो क्या कह रहा है देखिए, एंड उसके बाद क्या हुआ, cost of food for each, cost of food for each, जब आठ स्टूडेंट कम हो गए तो ईच कॉस्ट ऑफ फूड मतलब बजट फॉर, एक ही बात है, बजट फॉर वन स्टूडेंट मतलब cost for one students is equal इतना हो गया फोर एट्टी अपॉन दिस। और ये जो है ये कितना, ये ध्यान सुनना, ये दस बढ़ गया भाई, किससे बढ़ा, दस किससे बढ़ा होगा, पहले वाले एक स्टूडेंट के बजट से, पहले वाले एक स्टूडेंट के बजट से। So according to question condition जो भी है, अकॉर्डिंग टू कंडीशन के हिसाब से क्या कह रहा है भाई कि रुपीज फोर एट्टी ये जो अब है ना कम होने के बाद क्या हो गया, जो पहले था भाई, क्या आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते, मैं नहीं कराऊंगा इसको, ठीक। अच्छा दस बढ़ गया, ये लीजिए, तो ये तो अब आप सॉल्व कर सकते हैं यार भाई स्टूडेंट्स, इसको सॉल्व कर लेना। मेन चीज था समझना हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल की इक्वेशन मैंने आपके लिए बना दी है, इसको यहाँ लाएंगे हो जाएगा सॉल्व। लीजिए, क्या ये भी मैं अब आपको कराऊं, बताइए, क्या आपने अभी तक इतनी भी प्रिपरेशन नहीं करी कि आप इसको सॉल्व कर लोगे, बताइए। ठीक है, आसान है भाई, ठीक है, कैसे करेंगे मैं थोड़ा सा बताया तो यहाँ पर देखिए x minus eight and x आएगा यहाँ पर आप लोगों का, ठीक है, इससे ये कट गया और फोर एट्टी एक्स आ गया माइनस एक्स वन जाए एक्स, ध्यान सुनना सुन देखिए कैसे होंगे, इससे ये हो गया और क्या आया ऊपर, क्या बचा है फोर एट्टी माइनस तो ये लिख दिया ना मैंने, इससे इसको काट दिया और फोर एट्टी भी है साथ साथ एक्स माइनस एट भी है इज इक्वल टू टेन भी हो गया, क्या दिक्कत हो गई, लो इसको अंदर फोर एट्टी एक्स हो गया माइनस का फोर हंड्रेड एट्टी एक्स प्लस का, अच्छा तो ये कैसे होगा, एट जीरो जा जीरो, एट जीरो जा जीरो, ठीक है, अच्छा थर्टी टू थर्टी एट, क्या मैं सही हूँ देख लेना, ठीक है। चलिए अब यार ये तो खुद ही कर लेंगे आप लोग, मैं इसको करवाऊँ क्या, ठीक है, चलिए यहाँ लिखते हैं टेन एक्स ये हो गया और ये हो गया एक्स माइनस एट, ठीक है, इससे तो ये कट गया आपका, ठीक है, eight zero zero eight S four का six thirty two thirty eight, alright. तो यहाँ पर देखिए वो क्या है आपका, ये आ गया three eight four zero is equal to ten x square minus का एट्टी एक्स। सो ये आ गया सुनो देखिए ten x square minus eighty x minus का three eight four zero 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 सब काट दीजिए, x square minus eight x minus का थ्री एट फोर बराबर जीरो, ठीक है। आपको देखिए इसको सॉल्व करना है, x की वैल्यू फाइंड करनी है, x नेगेटिव नहीं हो सकता, x can never be negative, क्योंकि x क्या नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, इसको क्या आप नेगेटिव मिलेंगे, नहीं। सो देखिए x जब फाइंड कर लेंगे तो क्वेश्चन ने जो पूछा है वो x नहीं पूछा है, क्वेश्चन ने पूछा है कितने स्टूडेंट्स गए थे, टोटल तो ये थे लेकिन गए कितने थे ये पूछा है। देखिए स्टूडेंट यहाँ पर लिखा गया how many students attend the picnic, तो आठ माइनस करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो याद रखना यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फोर मिलेगी और कितने स्टूडेंट गए थे ट्वेंटी फोर माइनस एट सिक्सटीन, तो इसका आंसर सिक्सटीन आएगा, ठीक है। तो आंसर इसका सिक्सटीन होगा, ठीक है।
और x की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पर से आप लोग सॉल्व कर लेना, 24 होगी। चलिए अगला हॉट्स क्वेश्चन कर लेते हैं, गर्मा गर्म क्वेश्चन, जैसे मैंने आपको बताया। सो यस स्टूडेंट्स, आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ ध्यान दीजिए। A line intersect y axis and x axis at the point P and Q respectively. If two comma minus five is the mid point of P Q. Students, अगर मैं आपसे कहूँ कि, अ, टू कॉमा माइनस फाइव को प्लॉट करिए एक ग्राफ में, तो आप लोग यहाँ कहीं बनाएंगे, क्योंकि देखिए स्टूडेंट्स क्या है यहाँ पर, अगर मान लीजिए आपको इसमें ग्राफ भी प्लॉट करना होता तो कैसे करते हैं। देखिए y एक लाइन जो x एक्सिस और y एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रही है, तो ऐसी कितनी लाइन हो सकती है, मतलब यहाँ भी बन सकती है, यहाँ भी बन सकती है, यहाँ भी बन सकती है, यहाँ भी बन सकती है। सो ये एक्चुअली में होगी कहाँ पर बताइए। ये मुझे देख-, देखिए इसके मिड पॉइंट से मुझे पता चल रहा है थोड़ा बहुत कि ये कहाँ पर होगी, पूरा पता लग रहा है कि यहाँ पर अगर टू कॉमा माइनस फाइव है तो ऑब्वियसली ये लाइन कैसे आई होगी। देखिए तो ध्यान सुनना, कैसे आई होगी बताइए मुझे, कौन बताएगा। ये आएगी ऐसे आई होगी कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो समझ रहे हैं ना आप लोग, ये हो गया। और एक्स एक्सिस पर क्यू पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है एक्स एक्सिस को, और वाई एक्सिस को पी पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है। यहाँ कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा वाई होता है, यहाँ पर एक्स कॉमा जीरो होता है। और इस लाइन का मिड पॉइंट ये एम है, मैं एम से नोट कर लेता हूँ। इसका मतलब इसने इसको वन रेशियो वन में डिवाइड किया होगा, तो आपको पता है mid point formula x equal to x one plus x two upon two, ठीक है। तो यहाँ पर देख रहे हैं स्टूडेंट्स एक्स कितना है, ये टू होता है, two is equal to x one कितना है, देखिए किसी को भी एक्स वन वाई वन मान लीजिए, x one y one x two y two, तो ये आ गया x plus zero by two. इससे आपको एक्स की वैल्यू फोर मिल गई। तो ये क्यू पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स आपको क्या मिल गए, फोर कॉमा जीरो। देख लेना माइनस का ही आएगा, ये जरूरी तो नहीं है बनाना, ठीक है। आप लोग अगर इसको बिना बनाए भी करते हैं तो आंसर आपका सही आएगा, ठीक है। मैंने बस बना, दिखा दिया आपको कि, कि कहाँ पर होगी ये लाइन एक्चुअली में। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ और है आपका क्यू, क्यू निकालना है ना, सॉरी क्यू तो निकल गया। अब आपको क्या निकालना है, ये वाई निकालना। तो इसके लिए देखिए स्टूडेंट्स क्या होगा, वही y is equal to y one plus y two by two. तो मिड पॉइंट के लिए होता है जब मिड पॉइंट फॉर्मूला हुआ है आपका, ठीक है। सो y कितना है यहाँ पर माइनस का फाइव है, देखिए ये वाला, ये x है, ये y हो गया, ठीक है, उसके हिसाब से, ठीक। अब यहाँ पर देखिए minus five is equal to y one कितना आपके पास, x one y one zero, और ये कितना आपके पास y है upon two. So y is equal to minus का टेन। सो इसमें देखिए p, p पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या देखिए, दिख रहा है ना आपको, तभी तो आया जीरो का माइनस टेन आ गया ना। सो आई होप स्टूडेंट्स आप लोग समझ गए होंगे भाई। ये है क्वेश्चंस हाई ऑर्डर थिंकिंग वाले कुछ क्वेश्चंस हैं, कर लीजिए भाई, मैं भी आपसे कह रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस, ठीक हो गया। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्थ करते हैं, अब वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
सो यस स्टूडेंट देखिए अब जो क्वेश्चन आ रहा है आपका, इस पर मैंने एक पूरी क्लास ले रखी है, ठीक है। इस क्वेश्चन पर मैंने एक कंप्लीट क्लास ले रखी है। ये क्वेश्चन कौन सा है, देखिए वाटर फ्लो वाला क्वेश्चन है। तो हाई ऑर्डर थिंकिंग स्किल के अंदर एक क्वेश्चन और आपका आ गया है यहाँ पर, ठीक है। क्या है देखिए क्वेश्चन नंबर कौन सा था, फोर्थ था, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स क्या है ये क्वेश्चन, यस आपको क्या सर्च करना है मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको क्लास देखनी है वाली water flow questions class tenth, YouTube पर इसको सर्च करिए आप लोग, ठीक है। और बाकी तो आपको मेरी शक्ल पता ही है, याद ही है मैं कैसा दिखता हूँ, ठीक है, तो दिख जाएगी आपको, ठीक है। थंबनेल में आ ही जाएगा, मेरा फोटो आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगी क्लास कौन सी है। तो भाई अगर जिसको डिटेल में इस तरह के क्वेश्चंस करने हैं, वहाँ पर मैंने चार से पाँच क्वेश्चन करा रखे हैं और काफ़ी स्टूडेंट्स को देख रहे हैं, ठीक है। तो आप सब भी अगर आपको डाउट्स है इन क्वेश्चंस में तो एक बार जरूर देखिए उस वीडियो को, ठीक है। बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये। यस अभी मैं आपको एक क्वेश्चन करवा देता हूँ उसका, और अगर आपको नहीं आया समझ में आप वो वाली क्लास को देख लेना, ठीक है। वैसे आ जाएगा, देखिए ज़्यादा कुछ कठिन नहीं है। Water is flowing at the rate of three kilometre per hour through a circular pipe. देखिए हुआ था, होता क्या है, हुआ क्या है, देखिए एक सर्कुलर पाइप से ना वाटर रन कर रहा है, एक सर्कुलर पाइप से। अब देखिए इसकी तो लेंथ बहुत होगी, ठीक है। सर्कुलर पाइप वह किस शेप का है, सिलेंड्रिकल शेप का है। इसका डायमीटर कितना दे रखा है, बीस सेंटीमीटर। रेडियस कितनी है देखिए टेन हो जाएगी, ठीक है। और आपके पास एक चीज और यहाँ पर, अगर मीटर में चेंज कर रहा हूं इसीलिए कर रहा हूं क्योंकि बाकी यूनिट्स मीटर में है, और किलोमीटर पर आवर जो स्पीड है ना उसको मीटर पर सेकंड में चेंज करना आसान है, ठीक है। तो इसकी जो स्पीड है यहाँ पर देखिए, पहले तो लिखता हूँ रेडियस, इसको मैं मीटर में चेंज करने के लिए टेन बाय हंड्रेड कर दूंगा। सो देखिए स्पीड कितनी दे रखी है यहाँ पर, थ्री किलोमीटर पर आवर दे रखी है। सबसे पहले चीज़ आप ये करना, और ये कितना आएगा three into five by eighteen, मैंने आपको बता रखा है कैसे होगा भाई। ऑब्वियसली थ्री किलोमीटर ना, तीन किलोमीटर मतलब थ्री थाउजेंड मीटर अपॉन आप लोग क्या करेंगे थ्री सिक्स जीरो जीरो, एक घंटे में थ्री सिक्स जीरो जीरो सेकंड्स होते हैं, ठीक है। तो one thousand upon three six zero zero करेंगे तो फाइव बाई एटीन आता है। तो ये कॉमन चीज़ है, आपको हमेशा मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब भी किलोमीटर पर आवर से मीटर से मीटर पर सेकंड में जाना होगा तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करना होगा, और जब भी मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर में जाना होगा तो एटीन अपॉन फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, आंसर आ जाएगा, you will get the answer. चलिए नाउ हेयर अब क्या करना है, देखिए इसमें हुआ क्या है ना, ये कह रहा है कि अच्छा इसको क्या करना है, यहां से जो भी पानी वाटर फ्लो कर रहा है ना, वाटर है कहाँ, याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वाटर है कहाँ पर, ऐसे मान के चलना, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये आप जब मान के चलेंगे तब आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में वाटर है कहाँ पर, वाटर आ कहाँ से रहा है, इसको ध्यान में रखना, ठीक है। वाटर कहाँ से आ रहा है, सिलेंड्रिकल पाइप से आ रहा है, ठीक है, सिलेंड्रिकल पाइप से वाटर आ रहा है। और इस ये जो वाटर आ रहा है इसने एक सिस्टम को फिल किया है, वो भी सर्कुलर सिस्टम है। सर्कुलर सिस्टम मतलब इस तरह का जो कि सिलेंड्रिकली होगा, ठीक हो गया। इसने इसको फिल किया है, कितने समय में किया है ये हमें पता करना है, ठीक है, कितने समय में इसने, ठीक है, यहाँ से जो भी वाटर निकला है, ठीक है, उसने इसको फिल किया है कितने समय में, ये हमें फाइंड करना है। अब कुछ कुछ यहाँ पर देखिए इनकी डायमेंशंस भी दे रखी है, ये कितना है <clears throat> आपका, ठीक है, कितना है आपका ये डायमीटर टेन मीटर है, तो रेडियस फाइव मीटर होगी और इसकी हाइट कितनी है, टू या टेन है, टू मीटर डेप्थ है इसकी, ठीक है। स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान देना इस क्लास में, ठीक है, बहुत अच्छे समझा रहा हूँ इसको, ठीक है। चलिए अब देखिए स्टूडेंट्स, मान लीजिए कि एक्स समय तक, एक्स समय तक, ठीक है, क्या क्या बोला मैंने, एक्स समय तक, एक्स आवर्स तक इसमें पानी चला होगा और उसने डी डिस्टेंस ट्रेवल करी होगी, कितनी, डी डिस्टेंस, ठीक है। एक्स समय में डी डिस्टेंस ट्रेवल करके, ध्यान सुनना, एक्स समय में डी डिस्टेंस ट्रेवल करके क्या हुआ, उस समय जो भी वॉल्यूम था वाटर का इस पाइप के अंदर, उसने क्या कर दिया, उस सिस्टम को फिल कर दिया एक्स घंटे में। ध्यान सुनना, हाँ, डी डिस्टेंस ट्रेवल करके एक्स आवर्स में डी डिस्टेंस ट्रेवल करके, ठीक है, उस समय जो भी वॉल्यूम होगा यहां पर, ठीक है, जो भी वॉल्यूम होगा इस पर, ठीक है, इस सर्कुलर पाइप पर, उसने क्या कर दिया, इसको फिल कर दिया पूरा कंप्लीट। सो ये इसके पीछे एक कॉन्सेप्ट है, थोड़ा ध्यान से सोचेंगे तो आपको अच्छे से आएगा समझ में, ठीक है। मेरे कहने का मतलब सुन ये हो गया, मैं अगर ऐसे लिखूं, देखिए वॉल्यूम ऑफ वाटर, ध्यान सुनना कहां पर, ठीक है, volume of water through a circular pipe. भाई समय समय की बात है, जितना ज्यादा समय उतना ज्यादा वॉल्यूम वाटर का, ठीक हो, ये भी तो सोचिए ना। तो volume of water through a circular pipe, ठीक है, ऐसा लिखता हूं, on travelling a distance, on travelling a distance of, मान लीजिए डी लेता हूं, ठीक है, distance of D in x hours किसके बराबर होगा ये? इतने घंटे चलने के बाद, डी डिस्टेंस ट्रेवल करके इतने घंटे चलने के बाद जो भी वॉल्यूम था वाटर का, ठीक है, इस पाइप के अंदर, उसने क्या कर दिया, इसको फिल, फिल कर दिया। इसका, इसका मतलब वॉल्यूम का कन्वर्जन हो चुका है। एक्स घंटे, मान लीजिए एक्स घंटे यहाँ पानी चला, ठीक है, मान लीजिए दस घंटे यहाँ पानी चला, दस घंटे में कुछ ना कुछ तो यहाँ पर पानी होगा, ठीक है, डी डिस्टेंस उस कुछ ना कुछ ट्रैवल भी, वाटर भी, वाटर में कुछ ना कुछ डिस्टेंस ट्रैवल करोगी। अब कहाँ पर है वाटर है तो दिख ही रहा आपको सर्कुलर पाइप में है, तो उस समय जो भी उसका वॉल्यूम था उतने घंटे चलकर उसने क्या कर दिया, उस वॉल्यूम ने जब वो बाहर निकला पानी सब, उसने इसको फिल कर दिया एक्स आवर्स में, मैंने मान लिया, तो हो तो गया यार, क्या सोचना है बताइए, इतना सिंपल है। So is equal to what, Volume of circular cistern. अब देखिए स्टूडेंट, बात करते हैं ना, पानी कहाँ से आया था, यहाँ से आया था, ठीक है, एस घंटे वो चला था। लेकिन अब देखिए यहाँ पर हम क्या, क्या करेंगे, वॉल्यूम ऑफ वाटर, वाटर का वॉल्यूम, बट वॉल्यूम वाटर ने कौन सा शेप ले रखा है यहाँ पर, सर्कुलर सॉरी सिलेंड्रिकल शेप ले रखा है, तो उसका वॉल्यूम कैसे निकलेगा, पाई आर स्क्वायर एच करके। Now replace H by D, ठीक है, जो भी कहते हो रिप्लेस डी बाई एच करके, यस। सो मतलब ये चला डी डिस्टेंस, यहाँ से लेकर डी डिस्टेंस एक्स आवर्स तक चलते रहा। छोड़ दीजिए एक्स को, भूल जाइए, अभी सोचिए कुछ नहीं है एक्स, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, अब होगा क्या, मैं अगर बात करूँ so volume of water, water है कहाँ, थ्रू सर्कुलर पाइप से, ठीक है, एक्स आवर्स तक डी डिस्टेंस ट्रेवल करके एक्स आवर्स तक, ठीक है, जितना भी वॉल्यूम होगा इसके अंदर वो हो गया पाई, इसको मैं स्मॉल मानता हूँ आर स्क्वायर डी, एच की जगह पे डी लिख देता हूँ। अब आप कहेंगे एक्स कहाँ गायब हो गया, भाई distance is equal to speed into time होता है, ठीक है। मैं एक नए अंदाज से करा रहा हूँ, ठीक है। देखिए हमें बस मतलब किससे है कि समझ में आना चाहिए, ठीक है। इधर उधर बुक्स जब देखेंगे ना आप लोग तो बिल्कुल नहीं आएगा आपको समझ में, हमको बस समझना है इसको, ठीक है। So high order thinking skill skills वाले क्वेश्चन है स्टूडेंट, तो थोड़ा सा हम अपनी तरीके से उसको समझेंगे, ठीक है। मैंने आपको अपनी तरीके से समझाया है, आपको जैसे जिस भी तरीके से आता हो ऑल गुड वेरी गुड, ठीक है, आता तो है ना कम से कम। तो चलिए, तो जिनको नहीं आता वो इस तरीके से अगर सोचेंगे तो शायद कुछ ना कुछ उनके दिमाग में बैठ जाएगा। So pi r square D is equal to volume of circular system. अभी सर्कुलर सिस्टम तो पाई आर स्क्वायर एच, ये भी तो सिलेंडर ही है, pi r square into H. इसको मैंने कैपिटल बनाया क्योंकि रेडियस उसकी अलग होगी, उसका हाइट अलग होगा, सब कुछ होगा अलग अलग। नाउ हेयर स्टूडेंट देखिए, पाई से पाई काट दीजिए। वी नो दैट सिंस की distance equal to speed into time होता है। सो हमारे पास कितना है ये, three into five by eighteen ये है, और टाइम कितना ले रखा है मैंने, एक्स आवर्स ले रखा है। सो मैं इस डी की जगह डी की वैल्यू यहाँ रख देता हूँ। अब मैं यहाँ से इसको सॉल्व करता हूँ, ठीक है। और आर देखिए स्टूडेंट्स क्या है, आर आपके पास कितना है यहाँ पर टेन बाई हंड्रेड। मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि डेसिमल से बचना है तो फ्रैक्शन में ही रहने दीजिए चीज़ों को, जब आगे जाके सिंप्लीफिकेशन होना ही है, उसे कटना ही है, सो वाई, ठीक है, we change fraction to decimals, ठीक है, no need to change fractions into decimals, ठीक है, बहुत दिक्कत हो जाएगी। So r is equal ten by hundred into what is d here, d is what here, this d is what, ध्यान सुनना, ये तो डायमीटर वाला डी है, ये डी अलग है, ठीक है, डिस्टेंस है, इसको कैपिटल डी मान लेते हैं, चलिए इसको कैपिटल डी मान लेते हैं।
ठीक है, और कहीं होगा रिप्लेस कर लेना, ठीक है। So D is equal to this one. अब देखिए यहाँ पर इसकी यहाँ लगते हैं, ठीक है। तो ये आया आपका डी कितना आया, three into five by eighteen. देखिए मैं, मैं इनको भी मल्टीप्लाई नहीं कर रहा हूँ, कुछ, कुछ तो रीजन होगा ना। तो आर वो वाला आर तो देखिए फाइव है तो फाइव इंटू फाइव, इसको भी ऐसे ही कर रहा हूँ। देखिए मैं नहीं करना चाह रहा, मैं कहता हूँ आपसे भाई जितना आप इसको मल्टीप्लाई कर देंगे ना तो गलत हो जाएगा स्टूडेंट्स। छोटे नंबर से किसी को डिवाइड करना या मल्टीप्लाई करना कितना आसान है बताइए, in comparison to with larger number, ठीक है। So five into five into what, H, H is how much, two, ठीक हो गया। तो बस ये एक्स निकाल लीजिए, तो सिंपल सी कैलकुलेशन है भाई। इसको निकालने के लिए पहले सब इधर भी राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड जो भी है आपके पास ये प्रोडक्ट के फॉर्म में है, तो आप ऊपर वालों को न्यूमरेटर न्यूमरेटर से कट जाएगा, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से कट जाएगा, तो फाइव वन जा फाइव हो गया, ठीक है, टू फाइव जा टेन हो गया, ठीक है। इतना आया सबको समझ में। फाइव वन जा फाइव, टू फाइव जा टेन एंड फाइव वन जा फाइव, ये भी कट गया, थ्री सिक्स जा एटीन, ये भी कट गया। So x is equal to how much, देखिए स्टूडेंट ये जीरो से ये जीरो भी कट गया, तो ए छः हज़ार, ये तो सेकंड है क्योंकि हमने मीटर पर सेकंड में चेंज किया था। चलिए आई होप स्टूडेंट्स मजा आ रहा होगा आप लोगों को इस क्लास में, ठीक है। अब एक लास्ट क्वेश्चन कराऊंगा, इसके बाद फिर हम नेक्स्ट डे करेंगे, ठीक है, इस क्लास को। तो देखते हैं क्या हमारा अगला क्वेश्चन है अभी यहाँ पर, लेकिन ये सेकंड है। अब 6000 सेकंड बहुत अजीब लग रहा ना हमें, तो 6000 सेकंड में कुछ ना कुछ तो घंटे भी होंगे, कुछ ना कुछ मिनट भी होंगे, ठीक है, क्योंकि आपको पता है 3600 घंटे का, सॉरी 3600 सेकंड का, 3600 सेकंड्स का वन आवर्स होता है। सो यस लेट्स सी क्या करते हैं। यस हमें पता है कि आप देखो एक घंटे में हम जानते हैं 3600 सेकंड्स होते हैं, और एक सेकंड के अंदर इसका मतलब one upon three six zero zero hours होंगे, ऑब्वियसली बात है। तो इतने सेकंड में सिक्स ट्रिपल जीरो अपॉन छत्तीस सौ घंटे, इसको काट दीजिए, ये आ गया आपका ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ट्वेल्व थ्री थर्टी सिक्स। इसमें एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव बाई थ्री आ गई। अब डिवाइड कर लीजिए ना इसको, क्या दिक्कत है, लो थ्री वन जा थ्री, भाई इसका मतलब हो गया आपके पास ये कितना आ गया, one whole two by three hours. इसका मतलब क्या है, एक घंटा और टू बाई थ्री आवर्स भी है उसके अंदर। सो वन आवर्स एंड दिस, तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, ठीक है। सो सब इधर उधर हो गया है, आप लोग सही करना इसको, ठीक है। स्टूडेंट वन आवर्स तो ठीक है, लेकिन जो टू बाई थ्री यहाँ पर आवर्स है ना, ये भी इस आवर को चेंज करने के लिए एक घंटे में साठ minute, so two upon three hours में two upon three into sixty, so ये आपका आंसर यहाँ से आ गया एक घंटा सिक्सटी मिनट्स। तो ये हो गया आपके पास इसका concept high order thinking skill का, ठीक है। So the time taken to fill, to fill the cistern completely, ठीक है, to fill the circular cistern completely is 1 hour and forty, uh, sorry, 40 minutes, ठीक है, 1 hour 40 minutes. स्टूडेंट्स समझ में आया आपको? अगर नहीं आया है, मुझे ऐसा लगता नहीं ऐसे नहीं आया होगा, लेकिन आई होप कि आया होगा आप लोगों को समझ में, ठीक है। बहुत अच्छे से मैंने आपको समझा दिया है। नहीं आया है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं आप लोग, एक काम करिएगा, हाँ वाटर फ्लो क्वेश्चंस वाले, वाटर फ्लो क्वेश्चंस class 10 डालना, मिल जाएगी आपको वीडियो, ठीक है। Now move to the next question, देखते हैं क्या हमारे पास। सो यस स्टूडेंट, देखिए ये ग्रुप में एक स्टूडेंट ने मुझसे क्वेश्चन पूछा था, हालांकि उसका सॉल्यूशन तो मिल चुका था। सो, आप सभी लोग जिन्होंने इसका सॉल्यूशन नहीं देखा है एक बार देख लीजिए इसको, ठीक है, कैसे होगा solve. A peacock is sitting on the top of a pillar which is 9 metre high. मुझे अच्छा लगा ये क्वेश्चन, ठीक है, बहुत अच्छा लगा मुझे, जिस भी स्टूडेंट ने भेजा था, उसका नाम याद नहीं आ रहा है। A peacock is sitting on the top of a pillar which is 9 metre high. So question number fifth है, इसको लास्ट कर लेते हैं, लेकिन मेरे पास अभी एक क्वेश्चन और है वैसे, ठीक है। वो क्वेश्चन क्या है, आ, एक Coordinate geometry से वो आपको आता ही होगा, लेकिन एक क्वेश्चन आपके लिए बचा रहा हूँ मैं, इसको, इसको मैं नेक्स्ट डे कराऊंगा, ठीक है, कल कराऊंगा, ठीक है। सो यहाँ पर क्या लिखा है देखिए स्टूडेंट्स, एक पिकॉक है जो सिटिंग ऑन अ पिलर पर बैठा गया है, बैठा है, ठीक है, अच्छे से समझना। ये पिकॉक से इसको पी से डिनोट करता है, लीजिए, ठीक है। ये पिलर है आपका, क्या है ये पिलर है, ठीक है, ये आपका पिलर है। Peacock is sitting on the top of pillar which is 9 metre high, जिसकी हाइट कितनी है स्टूडेंट्स, जो कि 9 मीटर ऊंचा है, ठीक है। From a point 27 metre away from the bottom, इसके बॉटम से 27 मीटर दूर एक स्नेक है, सांप है, यहाँ पर स्नेक है, इसको मैं ऐसे कर ले रहा हूँ, यहाँ पर स्नेक है एक, ठीक है, ये एस पॉइंट मान लीजिए, लीजिए, ठीक है। उसमें देखिए क्या हुआ, ये यहाँ आ रहा है इस होल की तरफ, ठीक, अपने होल की तरफ आ रहा, मान लीजिए इसको भूख लगी है, ठीक है, इसने भूख लगी है, इसने झपट्टा मार दिया इस पर, इसने इसको देखा, ये भी आ रहा वहां से, इसने देखा यार ये भी, ये भी चले गया भाई, ये भी उड़, ये भी चले गया इधर को और ये भी आ गया यहाँ को। अब हुआ क्या, ध्यान से सुनना स्टूडेंट्स, इन दोनों की स्पीड बराबर है, इसका मतलब इनने इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करी होगी in equal interval of time, ठीक है, तभी तो इनकी स्पीड बराबर है, ठीक, तो इनकी स्पीड बराबर है। देखिए हुआ क्या, इसने ये ऐसा आ रहा था, इस ये भी, ये भी ऐसा आया, ठीक है, तो इसने इसको यहाँ पर पकड़ लिया, एक पॉइंट है यहाँ पर, पाउंस, पाउंसेस ऑन इट कह रहा है, ठीक है। A snake is coming to its hole, snake अपने होल की तरफ आ रहा है, अच्छा इसका होल यहाँ होगा, ठीक है, ये होल है, मैंने इसको एच कह दिया, लीजिए ये होल हो गया, ठीक है, अपने घर की तरफ आ रहा होगा बेचारा, ठीक। हुआ क्या, इधर को गया, मान लीजिए इसने यहाँ से आता कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी, एक्स, तो भाई इसने भी उतनी ही करी होगी क्योंकि इसकी और इसकी स्पीड सेम है, ठीक है, डिस्टेंस सेम होगी, ठीक है, अगर स्पीड सेम होगी तो ऑब्वियसली डिस्टेंस भी इक्वल ट्रेवल करेगी in equal interval of time में, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस ट्रेवल करी होगी वही यहाँ से यहाँ तक भी करी होगी। मैंने इसको एक्स मान लिया, अगर आपको नहीं आया इसमें मुझे बताना, ठीक है, अगर आपको नहीं आया समझ में, भाई आया होगा, क्योंकि इन, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा गया है, सिंस स्पीड लिख लेना of peacock and snake are same, therefore, ठीक है, जो डिस्टेंस P A and A S are equal, ठीक है स्टूडेंट्स। क्योंकि ना हुआ क्या, देखिए यहाँ पर झपट्टा मार दिया उसने, ये आ रहा था ऐसे उड़ते उड़ते, ये भी आया यहाँ से, ठीक है। तो क्या करा उसने, इस पर इस, इस जगह पर इसने इसको पकड़ लिया, पकड़ लिया इसका मतलब ये डिस्टेंस बराबर डिस्टेंस ने ट्रैवल करी है। ऑलराइट, समझ में आ गया ना, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है भाई। तो अब आपको यहाँ से क्या निकालना है, ये कह रहा है कि स्नेक अभी होल से कितना दूर था, स्नेक अभी होल से कितना दूर था, ये आपको फाइंड करना है। So you have to find here what, seeing the, अच्छा उसने स्नेक को देखा, the peacock pounces, pounces on it, ठीक है, if their speeds are equal, ठीक है, at what distance from the hole is snake caught, snake पकड़ा गया कितना, होल से कितना दूर, ठीक है, वो पकड़ा गया फ्रॉम द होल से, ठीक है, कितने दूर वो पकड़ा गया, तो होल से कितना दूर था वो जहां पर वो पकड़ा गया, ये है कॉटेड एरिया, यहाँ पर ही is caught, sorry snake is caught, ठीक है, तो कॉट यहाँ पर कॉट पकड़ा उसको, मैंने सबको बता दिया। यहाँ पर आपको यहाँ स्नेक है, यहाँ पिकॉक है, पी फॉर पिकॉक, ये उड़ते उड़ते आया, ठीक है, चलिए। सो, अब आपको क्या निकालना है, ये डिस्टेंस फाइंड करनी है। सो, ये पूरी 27 है, इतनी एक्स है, ऑब्वियसली ये होगी 27 माइनस एक्स। नाउ एवरीथिंग इज, ठीक है, विच इज परपेंडिकुलर एवरीथिंग, मतलब जो भी आपके पास आसपास जो चीज़ें हैं, जैसे पोल मान लीजिए, आपका घर मान लीजिए, कुछ भी मान लीजिए, ठीक है, एक ट्री तो चलिए रहन, ट्री को मत, मत मानिए, कंसिडर मत करिए, पोल हो गया, घर हो गया, कुछ भी हो गया, वो चीज़ क्या होती है, ग्राउंड से परपेंडिकुलर ही होती है, ठीक है। तो ये तो परपेंडिकुलर होगी, ठीक है, 90 डिग्री पर होगी। सो स्टूडेंट्स इसको निकालने के लिए क्या ही करना है, आप कुछ नहीं, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कीजिए, यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम से भाई आप निकाल सकते हैं in triangle what P H A, मतलब ए पी एस लिख लीजिए जो आपकी इच्छा है। इसमें क्या है देखिए स्टूडेंट्स, ए पी का स्क्वायर, ठीक है, is equal to how much, P H का स्क्वायर प्लस ए एच का स्क्वायर। सो ए पी का square is how much, x square plus is equal to, sorry, P H is how much, 9 square, ये आ गया 27 माइनस एक्स का होल स्क्वायर। तो ये आ गया x square is equal to 81 plus 27 का square plus B square minus fifty four x हो जाएगा, ठीक है, टू सेवन फोर्टीन ही होता है। हम्म, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, क्या सच में ऐसा हो रहा है क्या, दो जगह एक्स, हाँ ठीक है ठीक है, सिंपल ही तो हो गया यार, मुझे लगा कठिन होगा थोड़ा सा। 27 का स्क्वायर, इसको यहाँ लीजिए, फिफ्टी फोर एक्स इधर आ गया, और 27 स्क्वायर कितना होता है देख लीजिए स्टूडेंट, 27 27, ठीक है, सेवन सेवन फोर्टीन का नाइन, फोर सेवन फोर्टीन और एटीन, टू सेवन फोर्टीन का four one, two two four one, five nine और टू वन सात, सेवन टू नाइन हो गया। सेवन टू नाइन में से माइनस कर लीजिए एटी वन को, so you will get how much, ये सारे 54 के मल्टीपल लग रहे हैं मुझे तो, 18 के, ठीक है, नहीं कुछ गलत कह दिया, चलिए nine one eight four six forty eight, ठीक है। अब 18 से काटें क्या, 9 से काट रहा है, नाइन सिक्स फिफ्टी फोर, देखिए नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, ठीक है, नाइन टू जा एटीन, सॉरी, तो six x is equal to seventy two, it means x की वैल्यू आपको 12 मिल गई है। सो ये तो 12 है बेटा, ठीक है, इन लोगों ने दोनों ने 12 मीटर की डिस्टेंस कवर करी है, ठीक है, इन लोगों ने 12 मीटर की डिस्टेंस ट्रैवल कर रखी है, कवर कर रखी है, ठीक है। यस, अगर 12 मीटर की डिस्टेंस ट्रेवल कर रखी है तो ये कितना बचा स्टूडेंट्स, ए एच कितना आ गया, A H is equal to how much, 27 minus का 12, तो ये आ गया 15 metre. And I hope my dear students कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि वो अभी होल से सत्ताईस पंद्रह मीटर दूर था, ठीक है, उसे पकड़ लिया, ठीक है, किसने, पिकॉक ने। सो यस स्टूडेंट, ये थे हमारे आज के कुछ हॉट्स क्वेश्चन जो आपको बहुत पसंद आए होंगे, अच्छे लगे होंगे। एंड आई होप कि आपने इन क्वेश्चंस को सीख भी लिया होगा कैसे करना है, ठीक है, कैसे सोचना है इसमें। तो इस तरीके हमारे और भी क्वेश्चंस होंगे, तो आप सभी लोग वेट करिए। और मैं आपसे अभी भी कह रहा हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी स्टूडेंट्स से, अगर आपको एक अच्छा टारगेट करना है, एक अच्छा स्कोर करना है, तो आपको ये मिक्स्ड क्वेश्चन की क्लास को तो देखना ही पड़ेगा, ठीक है, मिक्स क्वेश्चन की सीरीज को देखना ही पड़ेगा। और अभी यहाँ पर आपके देखिए प्रैक्टिस पेपर अभी भी एक लॉन्च हो रखा है, उसको मैं देख रहा हूँ, इसके हिसाब से भी क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा। और वैसे हमने, ठीक है, उस तरीके के क्वेश्चन भी यहाँ पर कर लिए हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है, उस क्वेश्चन पेपर को देखकर आपको घबराना नहीं है, ठीक है, हम सब करेंगे, हम तैयार हैं यहाँ पर, बस आप तैयार रहिए, ठीक है, आप लोगों के लिए हम तैयार हैं। और जो भी आपको डाउट्स हुआ हो स्टूडेंट्स आज की इस क्लास में, ये व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स दे रखी हैं, ठीक है, तो आप सब लोग हमसे डाउट्स पूछ सकते हैं। सो यस, क्लास को एंड करते हैं। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो स्टूडेंट्स, आप सभी लोग एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, तभी आपको इस क्लास से अपडेट्स मिलते रहेंगे डेली 7:30 PM पर। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care and good bye.